Hello everyone, welcome to this channel. कैसे हैं आप सब? होप आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं इस वक्त आपके माइंड में जो भी पर्सन चल रही हैं, आज रात वो आपको लेके क्या फील करने वाले हैं। टाइमलेस रीडिंग है, जब आप इसे देख रहे होंगे तभी से आपसे रेजोनेट होगी। मैटर नहीं करता आपकी राशि के हैं, किस जेंडर के, एनर्जी आपसे मैच करती है, दैट मीन्स रीडिंग आप ही के लिए है। ऑल ज़ोडिएक साइन रीडिंग है, फिर भी जो साइन हाईलाइट होंगे मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। general reading है, जितने मैसेजेस आपसे रेजोनेट हो उतने लीजिएगा, बाकी को स्किप कीजिएगा। सो, लेके प्रभु का नाम, जय siyaram। First card we have, okay, hermit number 9 आप लोगों से रेजोनेट कर सकता है। ओके, यहाँ पर आ गया हमारा six of sword, number 6, 96। Okay, Gemini, Libra, Aquarius आप आपके पर्सन हो सकते हैं। देखिए, आपकी जो पर्सन है बहुत अकेले पड़ गए हैं गाइस, बहुत अकेले। इस वक्त पता है आज रात इनकी ऐसी फीलिंग होने वाली है कि मतलब ये मौका देख के यहाँ से भाग लें। ये इस वक्त जहाँ कहीं भी इनका मन कर रहा है वहाँ से भाग जाए, कहीं ऐसी जगह जहाँ इनको मन के शांति मिल सके। ये लोगों से कट रहे हैं, ये दूर हट रहे हैं। नो मैटर ये अपनी डीपी में स्टेटस में क्या लगा रहे हैं, पार्टी शार्टी वाले में भी स्टेटस लगा रहे हों, प्लीज़ इनके स्टेटस पे मत जाइएगा, इनकी स्टोरी पे मत जाइएगा, स्टोरी कुछ और ही चल रही है। ये बहुत ज़्यादा अकेले पड़ गए हैं, dark night of the soul से गुजर रहे हैं। आज रात इनकी बहुत मुश्किल से कटेगी, बहुत मुश्किल से रोएंगे, अकेला फिर, सॉरी, अकेलापन फील करेंगे, कुछ दिखाई नहीं दे रहा, मन को शांति नहीं है, बहुत ज़्यादा एंजाइटी है। सीरियसली मुझे कहना नहीं चाहिए, लेकिन हाँ, आ, मेरे मतलब इनको ऐसे ऐसे गलत थॉट आ रहे हैं ना,
ऐसे थॉट आ रहे हैं जिनको नहीं आने चाहिए। इनका मन करता है जैसे सब कुछ छोड़ के चले जाएं, अपनी मन की शांति के लिए कहीं चले जाएं। Queen of pentacles, okay, Taurus, Virgo, Capricorn आप आपके पर्सन हो सकते हैं। And six of cups, number 6, जून का महीना। एंड कैंसर, पाइसेस, scorpio आप ही आपके पर्सन हो सकते हैं। यहाँ पे आपके पर्सन uh, आपको मिस तो बहुत ज़्यादा कर रहे, बहुत ज़्यादा, लेकिन इनको सबसे बड़ा दुख ये है कि आप इनको कैसे भूल गए। संसार ने इनके साथ जो किया सो किया, लोगों ने किया, थर्ड पार्टी ने किया, किसी ने कुछ भी किया हो, लेकिन आपने ऐसा कैसे कर दिया, मतलब आप इनको छोड़ के आगे कैसे बढ़ गए। इस वक्त ये आपको ऐसा देख रहे हैं जहां आप स्टेबल हो अपनी लाइफ में और इनकी लाइफ में क्राइसिस चल रहे हैं, चाहे वो फाइनेंशियली हो चाहे वो इमोशनली, मतलब ये इमोशनली भी फील डाउन कर रहे हैं, सॉरी डाउन फील कर रहे हैं और कहीं ना कहीं ये आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। ये मिस कर रहे हैं कि वो दिन कहाँ गए जब हम साथ हुआ करते थे, कितने हैप्पी हुआ करते थे। आज क्या टाइम आ गया, क्या सिचुएशन आ गई है जहाँ आप दोनों अलग हो गए हैं। आज तो गाइस इनकी भी जो रात है वो आपको याद करके रोने में ही निकलेगी। सीरियसली बहुत ज़्यादा मिसिंग एनर्जी है, बहुत लो वाइब्रेशन में है, बहुत ज़्यादा लो वाइब्रेशन में है। अ, ऐसा समझो कि ना तो सो पा रहे हैं और ना ही ये अच्छे से मतलब उठ पा रहे हैं। मतलब कहने का मतलब ये है कि हिम्मत जैसे टूट रही है इनकी।
ठीक है, सो बहुत लो वाइब्रेशन में है। इनके साथ आपका पास्ट लाइफ का कनेक्शन हो सकता है, पॉसिबिलिटी तो है यहाँ पे। और कहीं ना कहीं आपके person dark night of the soul से गुजर रहे हैं। इसका मतलब ये होता है जहाँ एक इंसान की जो अंदर जो जितनी नेगेटिविटी है ना, वो जैसे ऐसे समझो कि जैसे स्किन पे जैसे हमारे जब हमारी स्किन निकलती है हमें कितना पेन होता है, वैसे ही आपकी सोल पे जो नेगेटिविटी लेयर्स लग रही हैं वो जैसे मतलब यूनिवर्स उनको खींच के निकाल रही है, तो पेन तो होगा ना। ओके, यहाँ पे फोर ऑफ वॉन्ड्स की energy with the king of wands. Okay, Aries, Leo, Sagittarius आप आपके पर्सन हो सकते हैं। यहाँ पे मुझे फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी को क्लैरिफाई करना है। अप्रैल का महीना आप लोगों से रेजोनेट कर सकता है। डेक उल्टी पकड़ रखी थी मैंने, कोई बात नहीं, ये मैसेज ज़रूर हम लेंगे, ये कार्ड ज़रूर लेंगे जो कि मून का कार्ड है। अगर आपके पर्सन कहीं ऑलरेडी मैरिड हैं तो आपके पर्सन देख लीजिए, मून की एनर्जी है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस इनको थर्ड पार्टी भी दे रही है, इनके हस्बैंड या इनके वाइफ या इनकी फैमिली जो भी है वो इनको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस दे रही है। मतलब एक तो इनका इनकी अवेकनिंग चल रही है, ठीक है, dark night of the soul से गुजर रहे हैं, ऊपर से थर्ड पार्टी, वो भी देखिए इसी प्रोसेस का ही एक पार्ट है, थर्ड पार्टी का इनके ऊपर हावी होना, बहुत सी चीज़ें इनको रियलाइज़ होना, सो ये इसी का एक प्रोसेस है, अवेकनिंग का ही प्रोसेस है। यहाँ पर आपके पर्सन की सबसे बड़ी गलती ये है कि ये एक्सेप्ट नहीं करते, इनको बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है अपनी इमेज का, इनको बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। मतलब ये लोगों को ऐसा दिखाते हैं कि मेरे लाइफ में सब बढ़िया चल रहा है, ये अपना ईगो डाउन नहीं कर रहे, यूनिवर्स कहीं ना कहीं इनका ईगो ब्रेक कर रहे हैं। जिस चीज़ का इनको घमंड है वो चीज़ें ब्रेक हो रही हैं, चाहे फाइनेंस हो इनका, चाहे थर्ड पार्टी का हो, जो जिस पे ये अभिमान था इनको, वो अभिमान टूट रहा है। जब एक इंसान अंदर से खुद टूट रहा है तो अभिमान कहाँ से रह गया। लेकिन वो कहते हैं ना कि रस्सी जल जाए लेकिन उसकी डिज़ाइन नहीं जाती, तो इनकी डिज़ाइन नहीं जा रही, इनका भी ईगो नहीं जा रहा। मतलब हालत ख़राब है फिर भी इस इंसान को अपनी ईगो को सेफ रखना है। वाह वाह वाह, बहुत बढ़िया। ये वो हैं <laughs> ये वो लोग हैं जो आ, उसका कुछ अगर हो रहा हो ना कुछ गलत, राम जी ना करे ऐसा, लेकिन कुछ ऐसा गलत हो रहा हो, जैसे हॉस्पिटल जाने की नौबत आ गई, ठीक है, अस्थमा हो गया, सांस नहीं आ रहा, फिर भी वो थोड़ा सा मिरर में थोड़ा सा मेकअप कर रहे हैं कि भाई बाहर जब हॉस्पिटल में जाऊँगा तो लोग मुझे देखेंगे तो थोड़ा सा कर लूँ, है ना। <laughs> तो ये वो लोग हैं। <laughs> ये राम, क्या होगा इनका गाइस, क्या लगता है आपको, कुछ होगा? होगा। अभी यहाँ पे कार्ड आया है हमारा डेथ का एंड हायरोफेंट की एनर्जी आई। मुझे हायरोफेंट की एनर्जी को क्लैरिफाई करना है।
Death, again death card बताता है बहुत सी एंडिंग्स को, इनकी लाइफ में ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है। अगेन मैं बता दूं, यही, ये भी एक अवेकनिंग का ही प्रोसेस है, transformation, dark of, dark night of the soul, ये जो भी प्रोसेस है ये अवेकनिंग का ही है। आपके पर्सन ट्रांसफॉर्म हो रहे हैं, ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है इनके लाइफ में, मेजर ट्रांसफॉर्मेशन, जहां ये, ये चाहे ना चाहे बदलना, यूनिवर्स इनको बदल के छोड़ेंगी, इनको तो बदलना पड़ेगा। यहाँ पे मैंने इसको क्लैरिफाई किया है, तो देखिए हायरोफेंट पे फिर से मेरी नज़र गई। देखिए आपके पर्सन का कर्मा है ये, ठीक है, ये कर्मा है जिन लोगों से ये कमिटेड थे, अ, जो भी लोग, अ, जिनसे अभी तक ये ऑलरेडी कमिटेड थे, मतलब आपके टुवर्ड्स कमिटेड नहीं थे, जिन लोगों से ये कमिटेड थे वो लोग इनको बहुत ज़्यादा पेन दे रहे हैं, बहुत ज़्यादा पेन दे रहे हैं, और ये कहीं ना कहीं इन्हीं का कर्मा है, उनके साथ एंडिंग्स चल रही है इनकी। जहाँ ये कमिटेड थे वो कमिटमेंट ब्रेक हो रहा है। सो, आज तो अगर मैं अगर थंबनेल में मैं ये बनाऊँ, अ, ये टाइटल रखूँ कि <laughs> क्या क्या एंड हो रहा है आपके, अ, पार्टनर की लाइफ में, तो ये बेस्ट रहेगा। सो, आपके पर्सन की लाइफ में इनका ईगो, अ, ख़त्म हो रहा है, यूनिवर्स इनके ईगो को तोड़ रहे हैं। अ, थर्ड पार्टी से जो कमिटमेंट, अ, इनका था उसको ब्रेक कर रहे हैं। मतलब बहुत सी एंडिंग चल रही है गाइस, बहुत सी एंडिंग, इमोशनली भी ब्रेक डाउन है ये। ओफो, बस इसी की कमी हो। अब मैं क्या बोलूँ गाइस, मैं क्या बोलूँ। अ, अगेन टावर का कार्ड और जजमेंट का कार्ड, ये यूनिवर्स का, ये यूनिवर्स ने, अ, ये यूनिवर्स का इंटरवेंशन है गाइस। यूनिवर्स ने <laughs> मतलब गुस्सा है यूनिवर्स, लिटरली ये यूनिवर्स का ही, अ, प्रकोप है इनके ऊपर, जो बहुत सी चीज़ें इनकी लाइफ में बहुत ड्रास्टिक चेंज है। यू कांट इमेजिन कि इस वक्त इनकी लाइफ में क्या-क्या घट रहा है। प्लीज़ इनके डीपी पे मत जाइएगा। अगेन मैं आपको बता दूं, इनके लाइफ में कुछ ठीक नहीं चल रहा। अवेकनिंग की मुझे ऐसा लग रहा है कि, अ, रूड अवेकनिंग हो रही है इनकी। रूड अवेकनिंग वो अवेकनिंग होती है जहाँ एक इंसान को यूनिवर्स कहीं का नहीं छोड़ती, ठीक है, और वो उन लोगों की होती है जिनको प्यार से पहले समझाया गया था, प्यार से समझाया गया था, अ, बहुत से साइन भी दिए थे यूनिवर्स ने कि भाई संभल जाओ, संभल जाओ। अब वो अगर नहीं संभल रहे तो यूनिवर्स अपने तरीके से उनको दिखा रही हैं। ये इनका कर्मा भी है और ये यूनिवर्स इनको लेसन भी दे रही है साथ में। यहाँ पे टावर का कार्ड क्लैरिफाई हुआ है किंग ऑफ सॉर्ड से और डेविल से। देखिए, अ, इनके ऊपर नेगेटिविटी जो हावी हो रही थी ना, जो भी एज I said कि नेगेटिव जो लेयर लगी हुई थी या नेगेटिविटी, जो भी नेगेटिविटी थी वो कहीं ना कहीं रिमूव हो रही है। और ये नेगेटिव एनर्जी ही नहीं, ये नेगेटिव लोग भी हो सकते हैं, उनको भी इनकी लाइफ से रिमूव किया जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे ओहो, इतना शफल करने के बाद भी बॉटम ऑफ द डेक की एनर्जी सेम है, टावर अगेन। बहुत से टावर मोमेंट आ रहे हैं गाइस इनकी लाइफ में, बहुत से टावर मोमेंट आ रहे हैं। They really really need
your support seriously. यहाँ पे स्ट्रेंथ का कार्ड है, इनकी स्ट्रेंथ, ओहो हे राम जी, इनकी जो स्ट्रेंथ थी, जिस स्ट्रेंथ पे आ, ये आ, जिसके दम पर ये उछल रहे थे ना, मैं तो ये बोलूँगी जिसके दम पे, चाहे वो उनकी इनर स्ट्रेंथ हो, चाहे इनका अभिमान हो, चाहे इनका बैकग्राउंड हो, चाहे पैसा हो, जो भी हो इनका, जो जो इनकी स्ट्रेंथ थी जिस पे ये बहुत ज़्यादा कुछ कर रहे थे गलत, उनकी इनकी स्ट्रेंथ को ब्रेक किया जा रहा है। कहते हैं ना मैम यूनिवर्स जस्टिस नहीं करते, जब यूनिवर्स जस्टिस करने पे आती है ना तो फिर देखो ऐसी हालत होती है। यहाँ पे इनका सब कुछ छीना जा रहा है, जा रहा है गाइस, सब कुछ, ठीक है। यहाँ <laughs> हे भगवान, हे राम जी, कुछ तो छोड़ो प्लीज़, कुछ तो इतना भी कहर मत ढाओ। ये तो अचानक से वो हो गया, आ, इनके तो सारे दरवाजे बंद हो गए। कहते हैं ना जब सारे दरवाजे बंद हो जाते हैं तो यूनिवर्स का दरवाज़ा खुला होता है। मुझे लगता है यूनिवर्स ने ही जैसे अपना दरवाज़ा बंद कर लिया इनके लिए। इनके बुरे दिन स्टार्ट हो चुके हैं। अ, ये इनका कर्मा है, क्या कर सकते हैं, ये इनका कर्मा है। यहाँ पे नाइट ऑफ कप्स की एनर्जी है। अगर ऐसा ऐसा समझिए, मतलब इनकी लाइफ में थर्ड पार्टी, कोई रोमांटिक पार्टनर है, उनके साथ भी इनके रिलेशनशिप ठीक नहीं चल रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल ठीक नहीं चल रहे हैं। ये बहुत कोशिश कर रहे हैं, वहाँ नाइट ऑफ कप्स की एनर्जी बता रही है, वहाँ बहुत सा ऐसे समझिए कि वहाँ अपनी बात बनाने की कोशिश कर रहे हैं, प्यार दिखा रहे हैं, बट लोगों को समझ नहीं आ रहा, इनकी लैंग्वेज समझ में नहीं आ रही, इनका प्यार समझ में नहीं आ रहा। ये करना अच्छा चाह रहे हैं, हो उल्टा रहा है। इनकी कोशिशें हैं पॉजिटिव करने की, बट हो उल्टा रहा है। मतलब एक इंसान नाइट ऑफ कप्स की एनर्जी में है, लेकिन वहाँ पे भी टावर मोमेंट, जैसे बिजली आ गिरी है, ठीक है। मतलब जिस काम में हाथ डाल रहे हैं वहाँ ही इनके काम बिगड़ रहे हैं। टावर का कार्ड गाइस इतना शफल करने के बाद भी बॉटम ऑफ द डेक की एनर्जी, ये कॉन्फिडेंस नहीं है। थ्राइस यहाँ पे टावर का कार्ड आया, दैट मीन्स बहुत से टावर मोमेंट चल रहे हैं इनकी लाइफ में, ठीक है। टेन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी आ गई यहाँ पे, और यहाँ पे हमारा कार्ड आ गया, okay, hmm, emperor, ten of wands. देखिए गाइज, ये इस वक्त इनकी एनर्जी ये है, यूनिवर्स इनको अच्छे से समझा रही है, रूड अवेकनिंग भी हो रही है, स्टिल ये इंसान टस से मस नहीं हो रहे, स्टिल ये अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को चूज़ कर रहे हैं, स्टिल ये ज़िद में बैठे हैं कि देखता हूँ मैं भी कि मेरी लाइफ में कितने टावर मोमेंट आते हैं, देखता हूँ मैं भी कि, या ये लड़का भी हो सकते हैं, ये लड़की भी हो सकते हैं, मुझे भी देखना है कि मेरे कितने बुरे दिन आते हैं। सो ये अपनी एक ज़िद में बैठे हैं, ये अपना ईगो डाउन नहीं करना चाहते, ठीक है, ये आपकी तरफ नहीं आना चाहते, चाहे इनको उन रिस्पॉन्सिबिलिटी के बोझ के तले इनको इनकी चाहे मैं ऐसा वर्ड यूज़ नहीं करना चाहती लेकिन बता रही हूँ, चाहे इनकी उम्र बीत जाए लेकिन फिर भी ये वहाँ बूढ़े हो जाएंगे, लेकिन यहाँ पर आपकी तरफ आना इनको ऐसा लग रहा है जैसे मतलब इनकी जान जाती है। यूनिवर्स भी लिटरली इनसे कह रहे हैं मैं ज़्यादा कुछ नहीं कह रहा करने को, बस अपन जो <laughs> जो डिवाइन लव मैंने तुम्हारी लाइफ में भेजा है उसकी कदर कर लो, ईगो को साइड में रखो। लेकिन नहीं, इनको ये बात समझ में नहीं आती, ये ठोकर खा के नहीं, अपना सर फुड़वा के मानेंगे। हम्म, मैसेज है, लाइट थोड़ी ज़्यादा हो गई बट डोंट वरी, मैं किस लिए हूँ मैं बताती हूँ ना क्या मैसेज है। You are the only person who inspires me, सिर्फ आप ही एक इंसान हैं इनकी लाइफ में जो इनको इंस्पायर करते हैं। ओके, नेक्स्ट है I want to dedicate a song to you. आपके पर्सन आपको एक सॉन्ग डेडिकेट करना चाहते हैं। ओके, नेक्स्ट देखेंगे लास्ट में क्या सॉन्ग है। I don't trust anyone, ये हर किसी पे ट्रस्ट नहीं करते। आपको क्या लगता है जब एक इंसान का सब कुछ टूट गया तो ट्रस्ट बाकी रह गया क्या? वो भी टूट गया है, इसलिए इनका विश्वास उठ गया है लोगों पर से। I hate that I love you so much, इनको सही बात का गुस्सा है कि आपसे बहुत प्यार करते हैं। हम्म, justice, as I said guys, जब यूनिवर्स जस्टिस करती है ना, हम्म, तभी कहते हैं अच्छे कर्म करो, अच्छे कर्म। फैमिली जो है वो इनकी कार्मिक है, तभी इनको सबक दे रही हैं, सबक पे सबक इनको मिल रहे हैं। रिस्पॉन्सिबिलिटी फिर भी निभाएंगे तो पहले इनकी प्रायोरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी ही है, तो भुगतो। आई एम कमिंग बैक। लेकिन हाँ, आपके पर्सन आपकी तरफ आ रहे हैं, टाइम ले सकते हैं क्योंकि ये वो लोग हैं जो बातों से नहीं लातों से सुधरेंगे, तो उनको टाइम लगेगा। आप मेरे सब कुछ हैं, आप इनके सब कुछ हैं। ओके, मानने से क्या होता है भाई, बोलने से क्या होता है, एक्शन भी तो लो। नेक्स्ट है I have been hurt by love before. अच्छा, मतलब इनका पहले भी दिल टूट चुका है प्यार के मामले में, इसलिए ये ट्रस्ट नहीं करते। ओके, सो इनका हार्ट चक्रा ब्लॉक है भाई, एक्सेप्टेंस तभी नहीं दे पा रहे आपको। इमोशनल ब्लैकमेलिंग हो सकता है ये जो फैमिली के जो, अ, इनके कार्मिक मेंबर हैं, अ, ये इनको इमोशनल ब्लैकमेल कर रहे हैं। एक, अ, मतलब समझते हो ना इमोशनल ब्लैकमेल कैसे करते हैं, भले ही आपने किसी को किया नहीं है बट आपको पता तो होगा। I am ready to fight for this relationship. अभी ये धीरे धीरे रेडी हो रहे हैं, या फिर यूँ कह लीजिए यूनिवर्स इनको रेडी कर रहे हैं ताकि ये इस कनेक्शन के लिए फाइट कर सके। आपसे नहीं, आपसे तो करते आए हैं, उन लोगों से जो आपके अगेंस्ट है। ओके, सॉन्ग आपको डेडिकेट कर रहे हैं। सच कह रहा है दीवाना, दिल दिल ना किसी से लगाना।
भाई बड़े सैड है, सॉन्ग सुन लीजिएगा, बहुत सैड सॉन्ग है। वैसे दूसरा सॉन्ग बहुत ब्यूटीफुल है। इस सॉन्ग में तो जैसे लिटरली आपकी पर्सन के दिल से एक तमन्ना है, एक इच्छा है, एक डिज़ायर है, आपके साथ एक फैमिली हो, दो छोटे छोटे बच्चे हों, छोटा सा घर हो, नहीं नहीं घर बहुत बड़ा सा हो, बड़ी सी गाड़ी हो, सब कुछ बढ़िया तरीके का। सो फ्यूचर प्लानिंग का ये सॉन्ग है, सुनिएगा ज़रूर, बहुत ही ब्यूटीफुल सॉन्ग है। मैं मंगया सी मन्नतां वे मन्नतां, तू जो मिले जिंदड़ी जन्नतां वे जन्नतां, तू जो मिले जिंदड़ी जन्नतां वे जन्नतां। सो सुन लीजिएगा आप। अभी यूनिवर्स की तरफ से आपके लिए मैसेज क्या है? फेलियर का कार्ड है। I understand that a mistake is only an opportunity to learn. Okay, हो सकता है आपको बार बार, ज़रूरी नहीं है इस रिलेशनशिप में ही, ओवरऑल आपकी लाइफ में अगर आपको कहीं भी फेलियर का सामना करना पड़ रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप लूज़र हैं, इसका मतलब ये है कि आपको एक अपॉर्चुनिटी दी गई है कुछ लेसन लेने की। सो वहाँ से लेसन लीजिए और आगे बढ़िए, वहाँ से एक सीख लो और फिर आगे बढ़ो। एक्सपीरियंस मिल रहा है भाई आपको। नेक्स्ट है I understand that everyone has their own unique path and challenges. Judgement का कार्ड है, ये बता रहा है कि आपको समझना होगा कि सबकी अलग-अलग लाइफ है, सबके अलग-अलग लाइफ पाथ है, सबके अलग-अलग चैलेंजेस हैं। तो आप खुद को क्यों कंपेयर कर रहे हो लोगों से, आप अपनी लाइफ को क्यों कंपेयर कर रहे हो बाकी लोगों से? नहीं करना है, ठीक है। पेशेंस रखिए। I accept that everything happens in divine order. आपको समझना पड़ेगा कि आपके पुश करने से चीज़ें जल्दी वर्क नहीं करेंगी। यहाँ पे डिवाइन टाइम वर्क कर रहा है, जो चीज़ें होंगी डिवाइन टाइम पे होंगी। सो सरेंडर कीजिए। जब आपको पता है कि आपके हाथ पैर चलाने से चीज़ें ज़्यादा जल्दी नहीं होंगी, वो तो टाइम पे ही होंगी, तो फिर क्यों इतनी मेहनत कर रहे हो? हुँ? मेहनत करनी है तो अपने काम में कीजिए, जो भी आप काम कर रहे हो, जो भी आपका गोल है उसमें कीजिए, वो वेस्ट नहीं जाएगी। लेकिन हाँ, पार्टनर मेरा अभी आना चाहिए, आज ही आ जाए बस। सुबह आंखें खोलूँ, मेरा पार्टनर मेरे सामने हो, उसके लिए चाहे मुझे कुछ भी करना पड़े मैं करूँगी। नहीं, ऐसा नहीं होता। वो जब आपकी लाइफ में आने होंगे, वो जो डिवाइन टाइम जब आएगा, तब आप दोनों का रियूनियन हो जाएगा। तब तक आप अपनी गोल पे फोकस कीजिए, ठीक है। बहुत सी चीज़ें हैं करने को, उन पे भी थोड़ा ध्यान दो। सो गाइस, ये थी छोटी सी रीडिंग। होप आपसे रेजोनेट की है। रेजोनेट की है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, अपना ख्याल रखें। जय siyaram.